नमस्कार पत्रिका की ओडियो बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ नीहा माद्य प्रदेश की मुख्यमंद्रेश रासिन चाहा ने शमसधारों का एलान करते हुए कहा कि प्रदेश में आप दुकाने खुणने की समय सुविमा सुबे च्छा बजे से राद बारह बजे तक होगी ये अभी सुबे आठ से राद दस बजे तक की थी इस सर्शोधन से जहां रोजगार के अफसर बढ़ेंगे वहीं दुकानों में भीर नहीं लगेगी कारखानों और कार्यलेयों में काम कराने की पाली आठ घंटे से बढ़ा कर 12 गंटे की की गई है सब्ता में 32 गंटे तक कार कराय जाने की अनुमती होगी हालंकि इसके लिए ओवर टाइम देना होगा उत्पादक्ता बढ़ाने के लिए उधमी सुवधा अनुसार पाली में भी बदलाव कर सकती है उन्होंने कहा कि चीन से उध्योग हट रही है मध्यप्रदीश में हमें निवीश लाना है हमें अपनी अर्थ व्यवस्था को बढ़ाना है हमें युवाओ को रोजगर उपलब्द कराना है इसके लिए शमकानून को आसान बनाने की दिशा में कदम उठाया है उन्होंने उध्योग के लिए रहत की भी खोशना की है स्वास्त मंत्राले की मताबिक देश भर में कुरुना संक्रमितों का आकड़ा 52,952 के पार पहुँच किया है अब तक 1,783 मरीजों की मौत हो चुकी है जबकि देश भर में 15,266 लोग ठीक हो चुकी है मध्यप्रदीश में कुल 32 के पार ये आकड़ा पहुच किया है और जिनवाडा में 5-5 मरीज मिली है प्रदेश में अब तक 176 मरीजों की मौत हो चुकी है जिसमें सबसे अधिक 81 मौत इंदवर में हुई है अच्छी खबर ये भी है कि प्रदेश में अब तक 1000 संक्रमित ठीक भी हyttी हुए है दिल्ली, आंध्रप्रदेश और तमिलाडों के बाद अब मध्रदेश में भी राजस बढ़ाने की कवायत तेस हो गई है इसके लिए शवराज सरकार प्रदेश में शराब पर कोरोना टैक्स लगाने की तैयारी कर रही है वहीं शराबास सरकार आज शराम कानूनों को लेकर बड़ा एलान भी कर रही है इसमें शराम सुधार को लेकर प्रदेश में नया मौडर गुशित किया जा सकता है अनि राजों में भसे मध्रदेश के मज़दरों के प्रदेश वापसी का सलसिला जारी है अब तक 70,000 शमिकों के प्रदेश वापसी हो चुकी है और प्रदेशों में भसे मजदुरों को लाने के लिए ट्रेने रवाना हो गई है वहीं विरीशों में भसे भारतियों को वापस लाने के लिए 64 फ्राइट्स चलाए गई हैं एक दो दिन में सभी भारतियों को वापस ल बस्त रहें